जैसा कि हम आजकल हमारे आसपास देख रहे हैं, polygranite sheet जो है वो बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग में है। ये जो शीट्स होते हैं इनके ऊपर आपको इस तरह की ग्रेनाइट या फिर मार्बल की तरह फिनिशिंग मिलती है और दीवारों के ऊपर इसे चिपकाया जाता है। कुछ लोगों का यह कहना है कि आप बिना प्लास्टर के इन शीट को दीवारों के ऊपर चिपका सकते हो। कुछ लोगों का यह कहना है कि इन्हें आप फ्लोरिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ तक कि कुछ लोगों का यह कहना है कि ये सीलन की समस्या का भी इलाज होता है। देखिए दोस्तों, अगर इतनी सारी अच्छी चीजें हैं तो इस प्रोडक्ट के कुछ छोटे-मोटे नुकसान भी हो सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो वीडियो है यहाँ पर आपके सामने सभी पॉइंट को रखना जरूरी है, क्योंकि बहुत सारी जगह पर सिर्फ इस प्रोडक्ट के एडवांटेज के बारे में बताया जाता है, disadvantage के बारे में ज्यादा लोग बात नहीं करते हैं। जब भी आप कोई चीज लेने वाले हो तो आपको उसके फायदे के बारे में जिस तरह से पता होना चाहिए, उसी तरह से उस प्रोडक्ट के कुछ नुकसान भी होते हैं जिनके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। तो इस वीडियो में हम इस प्रोडक्ट के एडवांटेज और disadvantage दोनों ही चीजों के बारे में बात करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये जो polygranite sheet है इन्हें लगवाने के लिए आपको कितना खर्च आ सकता है, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो इसीलिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। channel पे अगर आप लोग नए आए हो तो channel को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं इस प्रोडक्ट के स्पेसिफिकेशन के बारे में। ये जो शीट्स है ये आपको आठ बाय चार के साइज में मिल जाते हैं। उसके बाद में इसकी थिकनेस जो है वो आपको डेढ़ एम एम से लेकर तीन एम एम तक मिल सकती है। ये जो polygranite sheet होते हैं ये बहुत ही फ्लेक्सिबल होते हैं, पूरी तरह से बेंड करने के बाद भी ये टूटते नहीं है। और ये जो polygranite sheet होते हैं इनका इंस्टॉलेशन प्रोसेस बहुत ही आसान होता है। इन शीट के पीछे एडेसिव को लगाया जाता है, उसके बाद ये जो शीट है इन्हें दीवारों के ऊपर चिपका दिया जाता है। यानी कि इसका जो इंस्टॉलेशन है वो बहुत ही आसान है और इसके लिए आपको बहुत ही कम समय लगता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन polygranite sheet के एडवांटेज के बारे में। तो सबसे पहला एडवांटेज आ जाता है जो कि है लुक। ये जो polygranite sheet है इनमें आपको अलग-अलग टाइप के डिजाइन, पैटर्न्स और कलर भी अवेलेबल होते हैं, जिनकी वजह से आपकी जो दीवारों का लुक है वो बहुत ही अच्छा दिखाई देता है। और ये जो शीट्स होते हैं इन्हें क्लीन करना बहुत ही आसान होता है। किसी गीले कपड़े की मदद से आप इसे आराम के साथ क्लीन कर सकते हो, यानी कि दाग धब्बों की भी चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है। साथ में ये जो शीट है ये वाटरप्रूफ होते हैं, पानी का इनके ऊपर कोई भी असर नहीं होता है। ये एंटी टर्माइट होते हैं, जिस वजह से दीमक जैसी समस्या की भी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती है। अगला एडवांटेज आ जाता है जो कि है इसकी लाइफ। ये जो polygranite sheet होते हैं इनकी लाइफ भी अच्छी खासी होती है। ये शीट बनाने वाली जो कंपनियां हैं वो आपको 15 से लेके 25 साल तक की वारंटी प्रोवाइड करती है। जैसा कि हम जानते हैं, जब भी हम दीवार को कलर करवाते हैं तो 5-6 साल बाद हमें उससे वापस से कलर करवाना पड़ता है। तो यहाँ पर जब आप इन शीट को लगवा लेते हो तो आपको कलर की भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि कलर जल्दी फेड नहीं होता है। और ये जो शीट्स होते हैं ये फायर रिटार्डेंट होते हैं, यानी कि आग को ये तेजी से फैलने नहीं देते हैं। अब बात करते हैं disadvantage के बारे में। सबसे पहली चीज ये आ जाती है कि कुछ लोगों का ये कहना है कि आप डायरेक्टली बिना प्लास्टर के दीवार के ऊपर इसे चिपका सकते हो, तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि आपके दीवार का अंदरूनी और बाहरी जो प्लास्टर होता है वो बरसात से भी आपकी दीवार का प्रोटेक्शन करता है। खास करके आपके घर की जो बाहरी दीवारें हैं वो मौसम की मार को बहुत ही ज्यादा सहती है। और दूसरी चीज ये आ जाती है कि प्लास्टर की वजह से दीवार को एक सपाट और स्मूथ सरफेस मिल पाता है, जिसके ऊपर आप इन शीट को आराम के साथ लगवा सकते हो। अगर आपने बिना प्लास्टर वाले दीवार के ऊपर इन शीट को लगवा लिया और दीवार आगे पीछे है तो उसकी वजह से जो अंडुलेशन तैयार होंगे वो आपको शीट के ऊपर से भी दिखाई देंगे। अगर हम बात करें इन polygranite sheet के disadvantage के बारे में, तो ये जो शीट्स होते हैं ये हाई ग्लॉस होते हैं, इस वजह से जो लाइट का रिफ्लेक्शन है वो ज्यादा होता है। हालांकि आजकल मार्केट में ऐसे भी शीट्स आते हैं जिनकी फिनिशिंग मैट टाइप होती है, जिसमें की रोशनी ज्यादा रिफ्लेक्ट नहीं होती है। अगला disadvantage आ जाता है जो कि है कलर। जैसा कि हमने एडवांटेज में देखा है कि polygranite sheet का जो कलर है वो सालों साल तक डल नहीं होता है, पर जहां तक बात आती है कलर को चेंज करवाने की, तो इन शीट का कलर आप चेंज नहीं कर सकते हो, यानी कि यहां पर रीपेंट का कोई भी ऑप्शन नहीं होता है। अगला disadvantage आ जाता है जो कि है इको। अगर आप चारों दीवारों के ऊपर इन शीट को लगवा लेते हो तो वहां पर इको जैसी समस्या निर्माण हो सकती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट disadvantage के बारे में। तो ये जो polygranite sheet है इनका इस्तेमाल इंटीरियर पर्पज के लिए किया जाता है, एक्सटीरियर पर्पज के लिए इनका इस्तेमाल नहीं किया जाता। अगला disadvantage ये आ जाता है कि भले ये आपको नेचुरल स्टोन जैसा लुक देता है, पर ये नेचुरल नहीं होता है। नेचुरल स्टोन का जो लुक है या फिर जो फील है वो अपनी जगह पे है। और सबसे आखिर में बात करते हैं सबसे मेन disadvantage की, जो कि है कॉस्ट। ये जो polygranite sheet होते हैं इनका कॉस्ट जो है वो आपको इंस्टॉलेशन के साथ एक सौ बीस रुपए पर स्क्वायर फीट से लेके एक सौ नब्बे रुपए पर स्क्वायर फीट तक लग सकता है। एग्जाम्पल के लिए अगर आपकी 10 बाय 10 की वॉल है तो उसके ऊपर आप इन शीट को लगवाते हो तो आपको बारह हजार से लेके पंद्रह हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। तो ये जो खर्च है ये बहुत ही ज्यादा होता है अगर हम पेंट से कंपेयर करते हैं तो। और यहाँ पर हमने सिर्फ एक वॉल की बात की है, अगर आप चारों दीवारों को इन शीट्स को लगा लेते हो तो लगभग आपको 40 से लेके पैंतालीस हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। तो ये सबसे बड़ा disadvantage आ जाता है polygranite sheet के साथ, क्योंकि अगर आप इसका कंपैरिजन पेंट के साथ करते हो तो पेंट से डेफिनेटली इसका खर्च जो है वो बहुत ही ज्यादा होता है। तो अब सवाल ये आ जाता है कि इन polygranite sheet का इस्तेमाल आपको कहां पर करना चाहिए। तो अगर आप किसी वॉल को डेकोरेटिव दिखाना चाहते हो तो उस वॉल के ऊपर आप इनका इस्तेमाल कर सकते हो। और जब भी आप इसका इस्तेमाल करने वाले हैं तो दो चीजों की तरफ जरूर ध्यान दीजिए। आपको पहले तो प्लास्टर कंप्लीट कर लेना चाहिए, उसके बाद जाकर आप इन शीट को लगा सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जिसके तरफ आपको ध्यान जरूर देना चाहिए कि अगर आप इस शीट को लगाने वाले हो और वहां पर सीलन की समस्या है तो पहले आपको उस सीलन की समस्या का समाधान ढूंढना चाहिए, उसके बाद जाकर आपको इन शीट को लगाना चाहिए। और बहुत सारी जगह पर यह कहा जाता है कि आप इनका इस्तेमाल फ्लोरिंग के लिए भी कर सकते हो, पर मेरा रिकमेंडेशन आपको यह रहेगा कि फिलहाल के लिए आपके सामने टाइल एक बेस्ट ऑप्शन आ जाता है फ्लोरिंग के लिए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपके कोई सवाल है या फिर सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।